नमस्कार दोस्तों मैं रम्यापका मेरे चैनल में स्वागत करता हूँ फ्रेंड्स आज हम बात करने वाले हैं एस डियाई 350 NG मोडल के बारे में जो आप यह सामने देख रहे हैं यह 40 HP ट्रेक्टर है यह 40 मोडल है इसका और साथ ही मैं बात करेंगे आज पुरा इसी वीडियो का वॉटर कूल इंजिन करेंगे ओर साथ ही में इसका पावर टेकोवर देखने को मिल जाये एक और तो आपको 28 क्लोमेटर प्रती गंटे की रफ तर देखने को मिले और रिवर्ण किर तो 11 क्लोमेटर प्रती गंटे की रफतार इसमें दी जा रही है आठ फोरवर्ड गेरबोक्स है साथ ही में दो रिवर्स आपको देखने को मिल जाएगा अब बात करते हैं इसके कलच के बारे में तो आपको ड्राय टाइप सिंगल क्लच इसमें दिया जा रहा है ड्यूल क्लच आपको इसके अंदर ऑप्शन एक ओफ इसका आरपीम है तो अब बात करते हैं फ्रेंट्स एस डियाए 350 के टायर्स के बारे में तो जो आपको फ्रंट टायर दिये जा रहे हैं 16 इंची देखने को मिलेंगे रियर टायर की अगर बात करें तो आपको 28 इंची टायर इसमें दिये गए हैं लिफ्टिंग 30 mm की आपको वृत मिलेगी 420 mm का आपको ग्राउंड क्लेरेंस इसके अंदर दिया जा रहा है 3020 mm का आपको टर्णिंग रेडियस इसका देखने को मिल जाएगा 1930 केजी का आपको टोटल वेट दिया जा रहा है इसका और ओवरोल विल बेस की अगर बात करें तो आपको 1960 mm का इसका विल बेस दिया जा रहा है 37 लिटर की फ्यूल टेंक के आपको देखने को मिल जाएगी जो जोगी ह pept यह ऑची बात है साथ ही में अगर बात करेंहीं रापको इसके लिग जा रही है वह आपको और जफ़ेप सिन्ल जरूर देखने को मिलेगी साथ ही में जो ब्रेक्स वह भी आपको ड्राय डिस्क ब्रेक्स आपको इसके अंदर दिये जाते हैं बट तो अब बात करते हैं फ्रेंट्स एस डियाई 350 के डिजाइन एंड लूक के बारे में तो आप जो यह लूक देख रहे हैं यह फ्रेंट का इसका एक बहुत ही मैश लूक देखने को मिलेगा साथ ही में अगर बात करें इसके हेड्लेंप्स के बारे में तो आपको हैलोजन हेड्लेंप्स दिये जा रहे हैं एंजी की ब्रेंडिंग आपको देखने को मिल जाएगी इसका पूरा नाम है एस डियाई 350 एंजी ट्रेक्टर है यह साथ ही में एसकेReally के ड्रेंडिंग लूक इसके मिल जाएगा। तो आपको एक्शन कंस्ट्रॉक्षण एक्विप्मेंट देखने को मिलेगा 40HP BS3P आपको इसका grade भी देखने को मिल जाएगा और power के बारे में भी आपको जानकरी पहले ही मिल जाएगी जब आप इसको लेने जाएंगे साथ ही मैं आपको turn indicator side में दिये जा रहे हैं जो कि एक बहुत ही अच्छी quality के देखने को मिलेंगे अगर material wise बात करें तो बहुत ही अच्छी quality आपको दी जा रहे हैं foot step इसके अंदर आपको देखने को मिल जाएगा जिससे कि आप इसके उपर आराम से चड़ सकते हैं और अगर बात करें इसके instrument cluster की तो आपको एनलोगी देखने को मिलेगा सबी चीज़े आपको fuel meter वगेरा सब कुछ एनलोगी इसके अंदर दिया जा रहा है total अगर speed की अगर बात करें तो 28 km आपको प्रती गंटे की रफ्तार से यह चल सकता है जो कि इसकी forward speed है साथ ही में आपको इसके अंदर इसके levers देखने को मिल जाएंगे और 4 speed तक का आपको इसके अंदर एक lever दिया हुआ है access lever साथ ही में 2LV socket आपको इसके अंदर मिल जाता है hazard light का switch आपको दिया जा रहा है इधर side में आपको turn indicator का switch और horn का switch भी दिया गया है overall अगर बात करें तो आपको quality wise बहुत ही ज़्यादा अच्छा है इसा नहीं कि बतलब आपको जो lever की quality है वो पसंद नहीं आए सब कुछ आपको इसके अंदर बहुत ही बढ़िया देने की कौशिश करी गई है made in India tractor है और बहुत ही अच्छा चलता है यह 28 इंच का wheel इसका देख रहे हैं रियर में भी आपको एसकी waging देखने को मिल जाएगी एल लाइट्स की अगर बात करें तो आपको normal buls भी दिये जा रहे हैं और रियर के अंदर भी आपको एक lamp दिया जाता है जो कि एक halogen lamp है तो यह भी बहुत ही अच्छी बात है ओवरॉल अगर quality की बात करें तो Ace की quality बहुत ही जजदा अच्छी आपको देखने को मिलएगी क्रेंज की quality भी आपको बहुत ही जदा पसंद राएगी साथ ही में इसके जो equipment सें वो भी आपको बहुती ज़्यादा अच्छे देखने को मिल जाएंगे overall अगर बात करें इसकी controlling के बारे में तो भी आपको बहुती ज़्यादा easy controlling देखने को मिल जाएगी तो यह एक बहुती अच्छी बात है साथ ही में driver's seat के जस्ट पीछे साइड में आपको एक bottle holder भी दिया जा रहा है अगर आप construction वगेरा या फिर अगर agriculture के लिए लेते हैं तो आपको जरूरत पड़ सकती है जो आपको जो आपको जरूरत प्राइड में आपको जापको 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 के लिए सकती है झाल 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 झाल